श्री भक्तमाल में श्री नर हरियानंद जी। झर घर लकड़ी नाही, शक्ति को सदन उदारे। शक्ति भक्त सो बोली, दिन ही प्रति बरही डारे। लगी पड़ोसी हंस, भवानी भवे सो मारे, बदले की बेगारी मोड़ वाके सिर डारे। भरत प्रसंग ज्यों कालिका, लड्डू देखी तन में तई। निपट नर हरियानंद को कर दाता दुर्गा भई। एक बार वर्षा की झड़ी लग जाने से घर में ईंधन के लिए सूखी लकड़ी ना होने से श्री ठाकुर जी के लिए भोग बनने एवं संत सेवा में बाधा दे करके श्री नर हरियानंद जी ने समीप के श्री दुर्गा जी के मंदिर को ही उजाड़ना शुरू किया। तब श्री दुर्गा जी ने प्रकट होकर के भक्त से कहा कि मेरे मंदिर को ना उजाड़ें, मैं प्रतिदिन आपके यहाँ सूखों लकड़ी का एक बड़ा बोझ रख आया करूँगी। उसी दिन से श्री दुर्गा जी श्री नर हरियानंद जी के यहाँ लकड़ी पहुँचाने लगी। ये देख करके आश्रम के पड़ोस में रहने वाले एक व्यक्ति को भी इच्छा हुई कि मैं भी इसी प्रकार से दुर्गा जी से लकड़ियाँ लूँ। वह भी श्री नर हरियानंद जी की तरह भवानी जी का मंदिर उजाड़ने लगा। तब भवानी ने उसे पृथ्वी पर पटक करके बहुत मार लगाई और अपने सिर की बेगार लकड़ी पहुंचाना उसके सिर पर सौंप करके तब उसको छोड़ा। जैसे श्री जड़ भरत जी तथा श्री लड्डू भक्त जी के प्रसंग में भक्त की भक्ति के तेज से श्री कालका जी तप्त हो गई थी, उसी प्रकार श्री नर हरियानंद जी के भक्ति तेज से तप्त होकर के देवी ने कर दिया। श्री नर हरियानंद जी के विषय में विशेष विवरण इस प्रकार से है। स्वामी श्री नरहरियानंद जी महाराज श्री रामानंदाचार्य जी महाराज के शिष्य और गोस्वामी श्री तुलसीदास जी के गुरु थे। आपका जन्म वैशाख कृष्ण पक्ष की तृतीया संवत चौदह सौ इक्यानवे विक्रमी को वृंदावन के समीप एक ग्राम में हुआ था।
आपकी माता अंबिका देवी, पति प्रायणा सदगृहिणी और पिता श्री महेश्वर मिश्र भगवती विंध्यवासिनी के परम भक्त थे। भगवती के ही कृपा प्रसाद से आपको श्री नरहरियानंद जैसे पुत्र की प्राप्ति हुई। बालक नरहरि जब तीन वर्ष के हुए, तब इनकी माता की मृत्यु होगी। श्री महेश्वर जी ने बड़े धैर्य से उनका अंत्येष्टि संस्कार किया। यथा समय आपका यज्ञोपित संस्कार हुआ और भगवती विंध्यावासिनी के आदेश से ही महेश्वर जी ने बालक नरहरि को अन्य विद्यार्थियों के साथ श्री रामानंदाचार्य के पास काशी भेज दिया और स्वयं तप करने भद्र का आश्रम चले गए। काशी पहुँच करके नरहरि ने पहले स्वामी जी के प्रधान शिष्य श्री अनंतानंद जी का दर्शन किया और दीक्षा के लिए प्रार्थना की। उसी समय श्री स्वामी जी ने अपना दिव्य शंख बजाया, जिसे सुनते ही नरहरि की समाधि लग गई। जब पुनः चैतन्य हुआ तो स्वामी जी के चरणों में प्रणिपात किया। श्री स्वामी जी ने अनंतानंद जी से कहा कि बालक की दिव्य दीक्षा हो चुकी है, अब इसे पंच संस्कारों से संस्कृत कर वैष्णो दीक्षा प्रदान करो और उपासना रहस्य का बोध कराओ। श्री अनंतानंद जी ने नरहरि को सविधि श्री राम मंत्र का उपदेश दिया और उनका नर हरियानंद नाम रख दिया। उन्होंने आपको अपने पास रख करके समस्त वेद शास्त्र पुराण आदि का निगूढ़ तत्व समझाया और भगवत जन में आपकी रुचि देख करके पंच गंगा घाट पर श्री गंगा जी के किनारे एकांत में एक कोठरी दे दी। श्री गुरुदेव भगवान से आपको कृपा प्रसाद रूप में एक शालग्राम शिला प्राप्त हुई थी, जिसे आप विजय राघव भगवान कहते थे और उनकी सेवा पूजा करते थे। श्री नरहरियानंद जी महाराज भगवत भक्ति का प्रचार प्रसार करने के लिए तीर्थाटन करते रहते थे। आपने चित्रकूट, श्री जगन्नाथपुरी, उड़ीसा, गढ़खला, राजस्थान में प्रयाग आदि अनेक स्थानों पर चतुर्मास्य व्रत किए और भगवत भक्ति का प्रचार किया। एक बार आप तीर्थराज प्रयाग में अलोपी बाग स्थित श्री अलोपी देवी मंदिर में चतुर्मास्य व्रत कर रहे थे। वहाँ आप भक्तों के अनुरोध पर श्रीमद् बालकीय रामायण और श्रीमद् भागवत की कथा कहते और भगवान श्री राम एवं श्री कृष्ण का गुणगान करते। उनकी सात्विक भक्ति से प्रभावित होकर के स्वयं भगवती आलोपी देवी भी सात्विक भावपन्न हो गई और उन्होंने गाँव के मुखिया को स्वप्न में आदेश दिया कि अब मैं वैष्णवी हो गई हूँ। अतः अब मेरे स्थान पर पशु बलि नहीं दी जाएगी। यदि कोई मेरे कथन के विरुद्ध मध्य मास से मुझे संतुष्ट करना चाहेगा तो उसका सर्वनाश हो जाएगा। तब से वहाँ सात्विक पूजा होती है। श्री नरहरियानंद जी की मुख्य साधना स्थली चित्रकूट रही। वहाँ आप नित्य श्री कामता नाथ जी की परिक्रमा करते थे। कहते हैं कि वहाँ आपको भगवान श्री सीताराम जी, अत्रि अनसुईया जी, श्री दत्तात्रेय जी और श्री कामतानाथ जी के दिव्य दर्शन भी हुए थे। यहीं पर भगवान शिव ने आपको श्री रामचरितमानस का रहस्य का बोध कराया और बालक राम बोला को इसका उपदेश देने का आदेश दिया। वही राम बोला आगे चल करके गोस्वामी श्री तुलसीदास जी के नाम से विश्वविख्यात हुए। आपकी श्री अनंत तत्व अमृत एवं श्री नाम प्रताप नामक दो रचनाएँ प्रसिद्ध हैं।